तो गाइस आप मेरे बगल में जिस वीडियो को देख रहे हो इस वीडियो को दोस्तों सोहेल भाई ने इंस्टाग्राम रील्स पर अपलोड किया है और मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर हैं जिन्होंने दोस्तों मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम करके कहा है कि भाई आप इस वाले वीडियो का ट्यूटोरियल लेके आओ। तो यार आपकी जानकारी के लिए मैं बता दूं कि सोहेल भाई ने इस वाले वीडियो को पीसी का जो एडिटिंग सॉफ्टवेयर है आफ्टर इफेक्ट उसकी हेल्प से कुछ इस प्रकार का वीडियो एडिट किया है। पर आपको इसमें घबराने की कोई बात नहीं है, क्योंकि आज मैं आपका जो मोबाइल के एडिटिंग सॉफ्टवेयर है kinemaster, उसी की हेल्प से कुछ इस प्रकार का वीडियो एडिट करना सिखाने वाला हूं। तो दोस्तों वीडियो को आपने अगर अभी तक लाइक नहीं किया है तो वीडियो को फटाफट एक लाइक कर दीजिए और इसी तरह के दोस्तों वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके आप वहां पर ऑल भी कर लीजिएगा। अब गाइस आते हैं फाइनली टॉपिक पर। तो इस तरह का वीडियो बनाने के लिए दोस्तों आपका जो वीडियो शूट करने का तरीका है यही सबसे इंपॉर्टेंट है। अब मैं दोस्तों जिस प्रकार से स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगा, आपको गाइस कुछ इसी प्रकार से वीडियो को शूट करना होगा। तो गाइस सबसे पहले आप अपनी फोन के कैमरा को ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। ऑन कर लेने के बाद दोस्तों सबसे पहले आपको जो फर्स्ट कैरेक्टर का एक्टिंग है कुछ इस प्रकार से गाइस आपको यहाँ पर चल के कर लेनी होगी। सेकेंड एक्टिंग में गाइस आपको यहाँ पर जो लेफ्ट साइड वाला आप वहाँ पर चल के आ रहे हो उसको करना है और थर्ड में आपको राइट साइड वाला को चल के आना होगा और फोर्थ वाले में दोस्तों आपको पीछे का और फिफ्थ वाले में फिर से पीछे वाला। देख सकते हैं आप मैं जिस प्रकार से आपको दिखा रहा हूँ सेम टू सेम कुछ इस प्रकार से दोस्तों 5 पार्टों में वीडियो को शूट कर लीजिएगा। इसके बाद दोस्तों आपका जो मोबाइल का एडिटिंग सॉफ्टवेयर है kinemaster उसको आपको ओपन कर लेना है। तो गाइस चलिए बिना किसी देरी के kinemaster को आप ओपन कीजिए, मैं जाकर आपको वहां पर आगे का प्रोसेस दिखाता हूँ। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा स्मार्टफोन का kinemaster ऐप है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब आपको इस वाले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को ओपन करना होगा और यहाँ से फ्रेंड्स आपका जो रिकॉर्डिंग किया वीडियो है उस वाले वीडियो को फ्रेंड्स आप यहाँ पर सिलेक्शन कर लीजिएगा। गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा रिकॉर्डिंग किया वीडियो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। सबसे पहले दोस्तों आपको इस वाले वीडियो का जो ऑडियो है आपको यहाँ पे म्यूट कर लेनी होगी। म्यूट कर लेने के बाद दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं जिस जगह पर मैं एक्टिंग किया उस जगह का दोस्तों खाली बैकग्राउंड का एक पार्ट है मेरे वीडियो के एंड में। तो गाइस आपको अपने वीडियो के एंड में कुछ इस प्रकार के खाली बैकग्राउंड का एक पार्ट रख लेनी होगी। रख लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले बॉक्स में क्लिक करके फर्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको यहाँ पे सिलेक्शन कर देना होगा। जैसे आप इसमें सिलेक्शन करते हैं कुछ इस प्रकार से दोस्तों इस जगह का फोटो आपके गैलरी में अभी सेव हो गया है। अभी फ्रेंड्स आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आपको अपना वीडियो को प्ले करना है और प्ले करके दोस्तों अभी आपको अपने वीडियो में जहां से फ्रेंड्स आप अपना एक्टिंग करना स्टार्ट कर रहे हो यानी पीछे कुछ इस प्रकार से चलना स्टार्ट कर रहे हो, आपको दोस्तों इस जगह पे अपना आ जाना होगा। आने के बाद आपको इस वाले फाइल में क्लिक करना है। जैसे आप इसमें क्लिक करते हैं ऊपर में आपको यहाँ पर एक सीजर का ऑप्शन दिख रहा होगा। आपको दोस्तों इस वाले सीजर के ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पर गाइस आपको trim to left at play head के ऑप्शन पे क्लिक करके आगे का जो हिस्सा है दोस्तों आपको यहाँ से हटा लेनी होगी। अब गाइस आपका जो फर्स्ट रिकॉर्डिंग किया वीडियो है मतलब अपने फर्स्ट कैरेक्टर का एक्टिंग दोस्तों जितना दूर किए हो, अब गाइस आप अपना वीडियो का पहले आप इतना आप यहाँ पे सिलेक्शन कर लीजिएगा।
सिलेक्शन कर लेने के बाद दोस्तों आपको फिर से आप फाइल में क्लिक करना है और ऊपर में सीजर के ऑप्शन पे क्लिक करके फिर से आप अपने वीडियो को स्प्लिट एट प्ले हेड के ऑप्शन पे क्लिक करके वीडियो को दो भागों में डिवाइड कर दीजिएगा। इस तरह से गाइस आप अपने वीडियो में जहां जहां से फ्रेंड्स आप एक्टिंग की हो अलग अलग कैरेक्टर का, उन सारे वीडियो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी अलग अलग करके सिलेक्शन कर लेना होगा। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पर पांचों अपने वीडियो का जो टुकड़ा है कुछ इस तरह से अलग अलग मैंने यहाँ पर कर लिया है। अभी दोस्तों आपको अपना वीडियो को प्ले करना होगा और प्ले करके दोस्तों आप अपने जो फर्स्ट रिकॉर्डिंग किया वीडियो है कुछ इस प्रकार से स्ट्रेट होकर खड़े हो जा रहे हो। इस जगह पर फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देख पा रहे हो, यहाँ पे मैं कुछ इस प्रकार 3.7 सेकंड पे यहाँ पे कुछ इस प्रकार से स्ट्रेट होकर खड़ा हो चुका हूँ। अभी गाइस मुझे जो मेरा यहाँ पे जो नेक्स्ट वीडियो है उसमें मुझे क्लिक करना होगा और इस वाले 3 डॉट में क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट बना लेना है और मेन जो वीडियो है दोस्तों उसको मुझे कुछ इस प्रकार से डिलीट कर देना है। आप भी दोस्तों इसको आप यहाँ पे डिलीट कर दीजिएगा और इसको दोस्तों पकड़ के कुछ इस प्रकार से जहाँ पर आप 3.7 सेकंड पे आप स्ट्रेट होकर खड़े हो जा रहे हो कुछ इस प्रकार से इस जगह पर आप यहाँ पर लाइएगा। लाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से इस वाले फाइल में क्लिक करना है और यहाँ पर फ्रेंड्स मैंने इस वाले वीडियो में लेफ्ट साइड से मैंने यहाँ पे सॉरी राइट साइड से मैंने यहाँ पे एंट्री लिया है। तो गाइस मैं क्या करता हूँ, इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ कुछ इस प्रकार से। क्लिक कर देने के बाद इसको मैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से एडजस्ट कर देता हूँ। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जिस प्रकार से दिखाया है सेम टू सेम कुछ इस प्रकार से कर लीजिएगा। अभी दोस्तों इतना दूर से अगर अपना वीडियो को प्ले करके देखते हो तो मेरा वीडियो अभी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, देख सकते हैं। अभी गाइस ये वीडियो में मैंने यहाँ पे लेफ्ट साइड से एंट्री लिया है। तो गाइस मैं इस वाले वीडियो को यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ और इस वाले 3 डॉट में क्लिक करके इसका एक डुप्लीकेट लेयर बना लेता हूँ और मेन जो वीडियो है दोस्तों इसको मैं यहाँ पे डिलीट कर देता हूँ। डिलीट कर देने के बाद दोस्तों मैं यहाँ पे इस वाले फाइल में क्लिक करूंगा कुछ इस प्रकार से। आप भी दोस्तों सेम मैं जिस प्रकार से दिखा रहा हूँ कुछ इसी तरह से आप इसको सिलेक्शन कीजिएगा। सिलेक्शन कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे लेफ्ट साइड से एंट्री ले रहे हो तो आपको इस वाले बॉक्स में क्लिक करके इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पे सिलेक्शन कर देना होगा और कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप यहाँ पे इतना दूर तक इसको आप रखिएगा कुछ इस प्रकार से। रख लेने के बाद दोस्तों अभी आपको अपना वीडियो को यहाँ पर प्ले करना है और प्ले करके दोस्तों जहाँ पर आप दोनों तीनों वीडियो में कुछ इस प्रकार से आगे की ओर देख रहे हो इतना दूर तक फ्रेंड्स आपको यहाँ पे आना होगा। आने के बाद आपको इस जगह का एक फोटो कुछ इस प्रकार से कैप्चर कर लेनी है। कैप्चर कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे जो ये फाइल है इसमें आपको क्लिक करना है। Then आप यहाँ पे सीजर के ऑप्शन पे क्लिक करके बाकी के जो हिस्सा है आप यहाँ से हटा लीजिएगा और सेम गाइस आपको बाकी के वीडियो में भी आपको कुछ इसी प्रकार से आपको यहाँ पर कर देनी होगी। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जिस प्रकार से दिखाया है सेम टू सेम कुछ इस प्रकार से कर लीजिएगा। कर लेने के बाद दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इसी तरह से आपको इसी जगह पर आपको रहना होगा।
रह लेने के बाद आपको इस वाले मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके अपना गैलरी को आप यहाँ पे ओपन कीजिएगा। और यहाँ से दोस्तों जो फोटो आपने यहाँ पे खाली बैकग्राउंड के कैप्चर किया है उस वाले खाली बैकग्राउंड के फोटो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्शन कर लेनी होगी। साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो खाली बैकग्राउंड का फोटो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी गाइस मैंने इस वाले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में बैकग्राउंड इरेजर ऐप का लिंक दे के रखा है, आपको दोस्तों उस वाले ऐप को यहाँ पर अभी ओपन करना होगा। तो चलिए दोस्तों पहले आप बैकग्राउंड इरेजर ऐप को आप यहाँ पर ओपन कीजिए। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो बैकग्राउंड इरेजर ऐप है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब गाइस आपको लोड ए फोटो के ऑप्शन पे यहाँ पर क्लिक करना होगा। Then दोस्तों आपने जो फोटो अभी अभी कैप्चर किए हो उस वाली फोटो को दोस्तों आप यहाँ पर अभी सिलेक्शन कर लीजिएगा। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फोटो है उसको मैंने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों आप जहाँ तक खड़े हो उतना दूर तक फोटो को रखिएगा और बाकी का हिस्सा का दोस्तों आप यहाँ पर क्रॉप कर लीजिएगा। क्रॉप कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा मेहनत करके कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपके फोटो का जो बैकग्राउंड है उसको आपको यहाँ पर रिमूव कर लेना होगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैं जिस प्रकार से दिखा रहा हूँ, आप भी गाइस अपनी फोटो का जो बैकग्राउंड है इसको आपको रिमूव कर लेना होगा। मैं गाइस ये जो काम यहाँ पर तुरंत से कर लेता हूँ। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो फोटो का बैकग्राउंड यहाँ पर मैंने रिमूव कर लिया है। अभी गाइस आपको यहाँ पर डन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर सेव के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। अभी गाइस मैंने फिर से एक ऐप का लिंक दे के रखा है, Pixelab app. तो गाइस अभी आपको Pixelab app को आपको ओपन करना है। तो चलिए दोस्तों Pixelab application का आप यहाँ पर ओपन कीजिए। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो Pixelab app है उसको मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब गाइस सबसे पहले आप इसको डिलीट कीजिएगा। डिलीट कर देने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा। Then guys आपको यहाँ पे ट्रांसपेरेंट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको इस वाले प्लस के मार्क में क्लिक करना है। फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों जो फोटो आपने अभी अभी आप सेव किए हो PNG बना के उस वाली फोटो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्शन कर लेना है। Then आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी फ्रेंड्स आपको इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस प्रकार से गाइस आपको यहाँ पे बड़ा करना होगा। कुछ इस तरह से बड़ा कर लेने के बाद गाइस आप यहाँ पे इसी वाले प्लस के मार्क में क्लिक कीजिएगा। फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों मैंने इस वाले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में नियॉन फेस का जो फोटो का PNG है उसको देके रखा है। आपको दोस्तों अभी इसको सिलेक्शन करनी है। सिलेक्शन कर लेने के बाद आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी कुछ इस प्रकार से दोस्तों इसको आपको यहाँ पे छोटा करना होगा। छोटा कर लेने के बाद गाइस आपका जो फेस है इसके ऊपर आप यहाँ पे एडजस्ट कर दीजिएगा। कुछ इस प्रकार से आपको यहाँ पे एडजस्ट करना होगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैं जिस प्रकार से दिखा रहा हूँ सेम टू सेम कुछ इस तरह से गाइस आप यहाँ पे कर लीजिएगा। देख सकते हैं जो मेरा फर्स्ट फेस है यहाँ पर कुछ इस प्रकार से एडजस्ट हो गया है। अब गाइस आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और इस वाले कलम के ऑप्शन पे क्लिक करके कुछ इस प्रकार से डुप्लीकेट दो को आप यहाँ पर बना लीजिएगा कुछ इस तरह से। सेम गाइस आपने जिस तरह से आप अपनी फर्स्ट फोटो के ऊपर किए हो उसी तरह से गाइस आपको ये जो मार्क्स है आपके सारे फोटो में आपको यहाँ पर अप्लाई कर देनी होगी।
तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं अपने तीनों फेसों में यहाँ पर कुछ इस प्रकार से मास्क को अप्लाई कर दिया हूँ। अब मुझे इस वाले सेव के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव एज इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों आपको यहाँ पे PNG format में रखना है। Then guys आप यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आप यहाँ पर हाई पे आप सेव कर दीजिएगा। सेव कर देने के बाद दोस्तों अभी आपको वापस से अपने kinemaster में जाना होगा। तो चलिए दोस्तों kinemaster में वापस से अभी चलते हैं। तो साथियों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं दोबारा से आ चुका हूँ अपने स्मार्टफोन के kinemaster में। अभी दोस्तों आपको अपने वीडियो में कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पे इस जगह पे आपको आना होगा। कुछ इस तरह से गाइस आप यहाँ पे इस जगह पे आप चले आइएगा। कुछ इस तरह से इस जगह पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले लेयर में क्लिक करना है। मीडिया का ऑप्शन पे फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना होगा। Then guys अभी आपने पिक्सलैब ऐप से जो फोटो आपने सेव किया है उस वाली फोटो को दोस्तों आपको यहाँ पर अभी सिलेक्शन कर लेनी होगी। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फोटो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अभी दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस प्रकार से बड़ा करना होगा। बड़ा कर लेने के बाद दोस्तों आपका जो ये फोटो है उसके ऊपर आप यहाँ पे कुछ इस तरह से आप अच्छे से आप इसको एडजस्ट कर दीजिएगा। देख सकते हैं यहाँ पर मैं जिस प्रकार से दिखा रहा हूँ सेम टू सेम कुछ इस तरह से गाइस आप अपनी फोटो को यहाँ पर एडजस्ट कर लीजिएगा। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फोटो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से एडजस्ट हो चुका है। अभी दोस्तों आपको फिर से अपने नॉर्मल साइज में आप यहाँ पे आ जाइएगा। आने के बाद दोस्तों इस वाले वीडियो में मैं गाइस आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड से राइट साइड की ओर जा रहा हूँ। तो गाइस मुझे इसका सबसे पहले एक डुप्लीकेट बनाना होगा और मेन जो फाइल है इसको मुझे यहाँ से डिलीट कर देना है। डिलीट कर देने के बाद दोस्तों मुझे इस वाले फाइल को पकड़ के कुछ इस प्रकार से इतना दूर तक मुझे लाना होगा। इतना दूर तक लाने के बाद मुझे यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके यहाँ पर मुझे इस वाले ऑप्शन पे सिलेक्शन कर देना होगा कुछ इस प्रकार से। देख सकते हैं यहाँ पर मैंने जिस प्रकार से दिखाया है सेम टू सेम कुछ इस तरह से आप कर लीजिएगा। सेम गाइस आपको इस वाले वीडियो में अगर आप देखोगे तो मैं यहाँ पे राइट साइड से लेफ्ट साइड की ओर जा रहा हूँ। तो गाइस मुझे पहले इसका डुप्लीकेट बना लेना होगा। मेन वीडियो को दोस्तों आपको यहाँ पे डिलीट करना होगा और इस वाले फाइल को पकड़ के कुछ इस प्रकार से इसके बराबर में आप इसको ले आइएगा। कुछ इस तरह से इसके बराबर में आपको इसको यहाँ पे ले आना होगा। लाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके अभी आपको राइट साइड वाला हिस्सा को आपको यहाँ पर रख देना होगा कुछ इस तरह से। रख देने के बाद आपका जो ये फाइल है इसमें फ्रेंड्स आपको यहाँ पे क्लिक करना है और इस वाले थ्री डॉट में क्लिक करके आप यहाँ पे बिंग टू फ्रंट में आप क्लिक कर दीजिएगा। अभी दोस्तों अपना वीडियो को इतना दूर से अगर आप प्ले करके देखते हो तो आपका वीडियो अभी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, देख सकते हैं। जहां से फ्रेंड्स आप कुछ इस प्रकार से आगे की ओर देख रहे हो इस जगह पर आपको आ जाना होगा। आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे इस जगह का एक फोटो कैप्चर करनी है। फोटो कैप्चर करने के बाद दोस्तों फिर से आपको पिक्सलैब ऐप को आपको ओपन करना है। तो चलिए दोस्तों फिर से आप पिक्सलैब ऐप को आप यहाँ पर ओपन कीजिए। दोस्तों जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं वापस से पिक्सलैब एप्लीकेशन में आ चुका हूँ। अब फिर से मुझे जो बैकग्राउंड है इसको मुझे यहाँ पे ट्रांसपेरेंट बनाना होगा। बना लेने के बाद मुझे इसी वाले प्लस के मार्क में क्लिक करना है। फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पर क्लिक करके दोस्तों जो फोटो मैंने अभी अभी कैप्चर किया है उस वाले फोटो को मुझे सिलेक्शन करना है। आप भी दोस्तों अपनी फोटो को यहाँ पर सिलेक्शन कर लीजिएगा। सिलेक्शन कर लेने के बाद दोस्तों कुछ इस प्रकार से जहाँ बीच वाला है इसे के दोस्तों आप यहाँ पर रखिएगा कुछ इस प्रकार से इतना दूर तक। Then आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी आपको इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा फुल स्क्रीन में कर लीजिएगा कुछ इस प्रकार से।
कर लेने के बाद दोस्तों आपको इसी वाले प्लस के मार्क में क्लिक करना होगा। फ्रॉम गैलरी के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों फिर से आपका नियॉन मास्क का जो फोटो का PNG है उसको फ्रेंड्स आपको यहाँ पे सिलेक्शन करना होगा। Then आपको यहाँ से ओके करके कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप इसको छोटा कीजिएगा और बाकी का दोस्तों जो दोनों दो फेस है कुछ इस प्रकार से छोटा करके आपको यहाँ पे अच्छे से इसको एडजस्ट कर देनी है कुछ इस प्रकार से। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर मैंने दोनों फेसों में यहाँ पर मास्क अप्लाई कर दिया है। अब मुझे फिर से सेव के ऑप्शन पे क्लिक करके सेव एज इमेज के ऑप्शन पे क्लिक करके PNG format में दोस्तों मुझे यहाँ पे फिर से फोटो को सेव कर देना होगा। सेव कर देने के बाद वापस मुझे अपने स्मार्टफोन के kinemaster को ओपन करना है। तो चलिए दोस्तों वापस से अपने kinemaster में चलते हैं। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं मैं दोबारा से आ चुका हूँ अपने स्मार्टफोन के kinemaster में। अभी मुझे इस वाले लेयर में क्लिक करना है। मीडिया के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों जो मैंने पिक्सलैब पे यहाँ पे फोटो बनाया है उस वाली फोटो को दोस्तों मुझे यहाँ पर अभी सिलेक्शन कर लेनी होगी। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं जो मेरा फोटो है उसको मैंने सिलेक्शन कर लिया है। अब गाइस इस वाली फोटो का पहले आपको यहाँ पे ओपेसिटी को आपको यहाँ पर हल्का सा आपको घटा देना होगा। घटा देने के बाद गाइस आप इसको इस वाले एरो में पकड़ के कुछ इस प्रकार से आप इसको यहाँ पे अच्छे से आप इसको एडजस्ट कीजिएगा कुछ इस तरह से। एडजस्ट कर लेने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जितने सारे दोस्तों आपके वीडियो के टुकड़े हैं उन सारे टुकड़ों में दोस्तों आपको यहाँ पे इफेक्ट डालना होगा ताकि गाइस आपका जो ट्रांजेक्शन है यहाँ पर पकड़ा ना जाए। जैसा कि दोस्तों आपको यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पर एक ट्रांजेक्शन है, ठीक है। नेक्स्ट गाइस आपका जो ट्रांजेक्शन है कुछ इस प्रकार से इस जगह पे होगा। तो गाइस यहाँ पर इस चीज़ को पकड़ा ना जाए इसके लिए गाइस आपको VN video editing app को आपको वहाँ पर ओपन करना है। तो गाइस चलिए अभी आप VN video editing app को आप ओपन कीजिए। उससे पहले गाइस आपको इस वाले फाइल को आपको यहाँ से एक्सपोर्ट कर लेनी होगी। तो गाइस जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये रहा VN video editing app. तो गाइस मैं इसको यहाँ से ओपन करता हूँ। ओपन कर लेने के बाद मुझे यहाँ पे इस वाले नीचे में जो प्लस का मार्क है इसी वाले प्लस के मार्क में क्लिक करना है। न्यू प्रोजेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक करके दोस्तों जो फाइल मैंने अभी अभी बनाया है वो मेरा दोस्तों फर्स्ट में ही मिल जाएगा। उसको दोस्तों मैं यहाँ पे सिलेक्शन कर लेता हूँ। सिलेक्शन कर लेने के बाद दोस्तों अभी आपको अपना वीडियो को प्ले करना है। प्ले करके दोस्तों जहाँ पर आप अपना कुछ इस प्रकार से इफेक्ट आना स्टार्ट हो रहा है कुछ इस तरह से गाइस आपको यहाँ पे इस जगह पे आपको आना होगा। कुछ इस प्रकार से इस जगह पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे स्पीड के ऑप्शन पर आप यहाँ पे नीचे में जो देख रहा होगा आपको स्पीड का ऑप्शन आपको इसमें क्लिक कर देना है और कुछ इस प्रकार से दोस्तों आपको इतना दूर तक आपको रखना होगा। Then guys फिर से आपको यहाँ पे स्पीड के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद गाइस नेक्स्ट जो ट्रांजेक्शन आपके फोटो में आ रहा है कुछ इस तरह से इस जगह पे देख सकते हैं, यहाँ पर आपको स्पीड के ऑप्शन पे क्लिक करना होगा और कुछ इस प्रकार से इतना दूर तक रख के फिर से फ्रेंड्स आप यहाँ पे स्पीड के ऑप्शन पे आप क्लिक कर दीजिएगा। अभी गाइस आपका जो ये टुकड़ा है इसमें फ्रेंड्स आपको क्लिक करना होगा और यहाँ पर दोस्तों आपको FX के ऑप्शन पे क्लिक करके आप गाइस आप यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा और कुछ इस प्रकार से फर्स्ट तरफ आपको रख के इसको आपको फुल में आपको यहाँ पर कर देनी होगी। Then आपको यहाँ से ओके कर लेनी है। अभी गाइस आपका जो नेक्स्ट जो ट्रांजेक्शन है आपको इसमें क्लिक करना होगा।
एफएक्स के ऑप्शन पे क्लिक करके सेम गाइस आपको इसमें भी जूम के ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। उसके बाद आप यहाँ से ओके कर लीजिएगा। लीजिए दोस्तों आपका जो वीडियो यहाँ पे रेडी हो चुका है। अब अगर अपना वीडियो को अगर आप देखोगे तो आपका वीडियो अभी कुछ इस प्रकार से दिखेगा, देख सकते हैं। तो गाइस इस तरह से आप बहुत ही हार्ड और ईजी तरीके से दोस्तों कुछ इस प्रकार का वीडियो एडिट कर सकते हो। अब आपको इस पर एक्सपर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करके आप अपना वीडियो को सेव कर लीजिएगा।
तो भाई साहब उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छा लगा है। अगर दोस्तों वीडियो को इतना दूर देख लियो तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाइएगा, और चैनल पे अगर आप नए हो तो मुझे पता है आपने सब्सक्राइब कर दिया है। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं ऐसे ही किसी न्यू वीडियो के साथ। बाय बाय, टाटा, नमस्कार।